StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि Russia Ukraine का वॉर स्टार्ट हुए लगभग दो साल कंप्लीट होने जा रहे हैं। 2022 में फरवरी के महीने से ये स्टार्ट हुआ था वॉर और अभी भी जारी है बड़े पैमाने पर। लेकिन चिंताजनक स्थिति एक सामने आई है। बेसिकली Russia ने भारत से जवाब मांगा है कि भारत के द्वारा बनाया हुआ Artillery Shells, देखो Artillery Shells क्या होता है, जो जैसे कि मैं आपको एग्जांपल से बताऊं, जैसे बुलेट होता है ना, बुलेट छोटा सा होता है, गन से इस्तेमाल किया जाता है। जो Artillery Shells होता है वो बुलेट का बड़ा रूप होता है, बड़े बड़े होते हैं, मैं अभी आपको वीडियो में बताऊंगा। और उसको बेसिकली तोपों से, तोप तोप के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, जो हॉविट्जर्स वगैरह आपने सुना होगा। तो यहां पर ये आप देख सकते हो खबर, Russia suspect supply of India made 115 mm artillery shells to Ukraine. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा कि ये Artillery Shells की पावर क्या होती है, यहां पर ये भारत से Ukraine कैसे पहुंच सकता है, भारत का इसको लेकर क्या जवाब आया है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, कल से हमारा प्रीलिम्स क्रैक करने का जो बैच है एस आई पी प्लस, ये स्टार्ट हो रहा है। इस बैच के अंदर आपको प्रीलिम्स रिलेटेड जितने भी रिवीजन चाहिए, जो भी प्रोसेस होता है, जो भी बुक्स कवर करनी है, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज हो गया, सब कुछ मिलेगा ताकि आप प्रीलिम्स कवर कर सकें। इसके अलावा अगर आप फाउंडेशन बैच चाहते हैं, मतलब UPSC की पूरी तैयारी चाहते हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, जिसके अंदर टेस्ट सीरीज, एसआईपी सब कुछ कवर किया जाता है, वो बैच हमारा ले सकते हैं by using the code ANKITLIVE. हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और सबसे कम दाम पर आप ये अवेल कर पाएंगे, चाहे कोई भी बैच अगर आप स्टडी आईक्यू पर लेते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए अभी रिसेंटली अगर आपको याद हो तो भारत की तरफ से भारत के जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, वो गए थे Russia, और यहां पर रिपोर्ट के आधार पर यह बताया जा रहा है कि Russia ने एक इशू रेस किया भारत के साथ, और इशू ये था, Russia का यह कहना था कि पिछले साल के थर्ड क्वार्टर में कहीं ना कहीं भारत के द्वारा बनाया हुआ जो एम्यूनिशन है, बेसिकली जो Artillery Shells है, वो यूरोप के माध्यम से हो सकता है कि Ukraine पहुंचा होगा, जिसका Ukraine इस्तेमाल कर रहा है। और ये सारी चीजें तब बोली गई हैं Russia के द्वारा क्योंकि कई सारे रिपोर्ट्स में अगर आप देखोगे मीडिया से लेकर हर जगह, यहां पर यह बताया जा रहा था कि इंडियन 155 mm Artillery Shells ये कई जगह देखने को मिला है। जैसे कि आप पोस्ट देख सकते हो, यहां पर ये वाला जो Artillery Shells हैं जो मैं आपको बता रहा था ना, बुलेट का बड़ा रूप होता है, अगेन यहां पर भी आप देख पाओगे। और अगेन नीचे इसमें अगर आप देखोगे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री नालंदा, तो इस तरह की जो Artillery Shells हैं वो वीडियोज में बताया जा रहा है कि ये भारत द्वारा बनाया हुआ है और इसका इस्तेमाल Ukraine की फोर्सेज यहां पर कर रही हैं। और इसके साथ साथ आपको एक और चीज पता होना चाहिए, जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं इस समय, वो पिछले दो साल से लगातार Ukraine को अलग अलग प्रकार के जो एम्यूनिशंस हैं, जिसमें ये 155 राउंड जो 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 आपका Artillery Shells है वो भी शामिल है, और कम से कम दो लाख से ज्यादा ये जो Artillery Shells हैं वो अभी तक वेस्टर्न कंट्रीज ने प्रोवाइड किया हुआ है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है वेस्टर्न कंट्रीज के पास कि वो अब अपना ओल्ड स्टॉक को तलाश रहे हैं, क्योंकि क्योंकि ये वॉर बहुत लंबे समय से चल रहा है और इस समय प्रॉब्लम्स आ रखी हैं वेस्टर्न कंट्रीज के साथ, तो वो अपने जो पुराने स्टॉक्स हैं, इनफैक्ट जो पुराने एक्सपायर भी हो चुके हैं, उसको फर्दर रिफर्बिश करके जो है अम्यूनिशंस Ukraine को प्रोवाइड किया जा रहा है। Ukraine का कहना है कि अभी भी वो कम है, हमें और ज्यादा चाहिए, तो वो सारी प्रॉब्लम चल रही है। लेकिन मैटर यह है कि आखिरकार ये ये इतना ज्यादा क्यों मायने रखता है, मतलब कि ये जो खबर है वो भारत और Russia के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ी खबर हो जाती है, क्योंकि Russia और भारत हमेशा से एक साथ रहे हैं और Russia कभी एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकता कि भारत जो है वो Ukraine को ये इस तरह के हथियार सप्लाई करेगा और Ukraine कहीं ना कहीं उसका इस्तेमाल Russia के खिलाफ करेगा, और इसी की वजह से ये चिंताजनक स्थिति है। लेकिन यहां पर आपको एक और चीज पता होना चाहिए कि पिछले डेढ़ साल से अगर आप देखोगे हर जगह मीडिया में यह खबर आ रही थी कि पाकिस्तान जो है वो हथियार प्रोवाइड कर रहा है Ukraine को on the behest of western powers. Basically अगर आप देखोगे यहां पर मैप में ये रहा Ukraine, और Ukraine के पास जो पड़ोसी देश है जैसे पोलैंड हो गया या फिर इसका जर्मनी हो गया, तो बताया यह जा रहा है कि इंग्लैंड ने, यूके ने डील किया था पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान ने यहां पर जो सप्लाई किया है वेपन्स को पोलैंड और जर्मनी के माध्यम से, वो अल्टीमेटली Ukraine में जा रहा है और Ukraine उसका इस्तेमाल Russia के खिलाफ कर रहा है। तो पिछले डेढ़ साल से इस तरह की खबरें आ रही थी, लेकिन अचानक से यह खबर आना कि भारत के द्वारा बनाया हुआ Artillery Shells अगर ये Ukraine इस्तेमाल करेगा तो कहीं ना कहीं Russia और भारत के जो रिश्ते हैं उसमें बहुत बड़ी दरारें आ सकती हैं। लेकिन खैर मैं आपको इसके बारे में और चीजें बताऊंगा। सबसे पहले ये जो 155 mm Artillery Shells की जब हम बात कर रहे हैं ना, तो वो है क्या एग्जैक्टली, वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। देखो ये हॉविट्जर है, ठीक है। अब इसी के अंदर ये क्या किया जाता है, नॉर्मली क्या होता है, जो बुलेट होता है वो हम गन में डालते हैं और गन से शूट करते हैं। उसी प्रकार से ये बड़ा गन कह सकते हो आप, जिसमें ये Artillery Shells डाला जाता है और इसके माध्यम से शूट किया जाता है, और ये काफी सेफ माना जाता है, मतलब कि आप बहुत सारे किलोमीटर दूरी पर रहकर इस तरह से फायर कर सकते हैं। मैं एग्जाम्पल बताऊं तो जैसे कारगिल युद्ध हुआ था, जैसे बोफोर्स हो गया, ठीक है, उसका इस्तेमाल किया गया था। तो ये जो 155 Artillery Shells है ये हाई एक्सप्लोसिव कैपेसिटी वाला बताया जाता है, जिसकी रेंज 38 किलोमीटर है, मतलब 38 किलोमीटर के दूरी से भी आप इसको ऑपरेट कर सकते हो, मार सकते हो। और ये जो वेरिएंट की हम बात कर रहे हैं ना, ये वाला वेरिएंट है H E E R F B B B. तो बेसिकली ये वेरिएंट इसलिए मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि जो क्लेम किया गया है, जो वीडियो सामने आ रही है जिसमें बताया जा रहा है कि भारत ने सप्लाई किया है, वो इसी वेरिएंट की चर्चा हो रही है। और ये वाला जो वेरिएंट है मैं आपको बता दूं, ये ये कई सारे टेम्परेचर के रेंज में ऑपरेट कर सकता है, मतलब माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से लेकर सिक्सटी डिग्री तक के सेल्सियस के बीच में ये ऑपरेट कर सकता है और काफी यूजर फ्रेंडली डिजाइन है इसका। और साथ ही साथ आप देख सकते हो कि Ukraine और Russia की जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, इसमें Ukraine ने यही वाला जो हॉविट्जर मैंने आपको बताया 155 mm वाला, इसका काफी इस्तेमाल किया है। एसेंशियली आपको समझना है कि ये जो हम Artillery Shells की बात करनी है, ये अगेन आप पिक्चर में देख सकते हो, इसके चार मेन पार्ट होते हैं, जैसे कि फ्यूज हो गया, रॉकेट प्रोपेलेंट हो गया, तो इस तरह के आपको चार मेन जो जो पार्ट्स हैं वो देखने को मिलते हैं। काफी बड़ा बुलेट होता है एक तरह से। और ईच राउंड, जब मैं कहता हूं 155, 155 mm का मतलब हो गया हम इसकी डायमीटर की बात कर रहे हैं, ये जो डायमीटर है ना उसकी बात हो रही है। और इसका वेट अराउंड 100 पाउंड होता है, लगभग 45 किलोग्राम का। और इसका अगर हम हाइट की बात करें कितना लंबा होता है, तो दो फीट लंबा होता है करीब ये। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो यूनाइटेड स्टेट्स ने ऑलरेडी डेढ़ मिलियन, जी हाँ 1.5 मिलियन राउंड्स जो हैं वो ऑलरेडी Ukraine को भेजे में हैं। लेकिन जैसा मैंने आपको पहले ही बोला कि Ukraine को इसकी और ज्यादा आवश्यकता है, Ukraine बार बार मांग कर रहा है कि हमें ये और ज्यादा चाहिए अगर हम Russia से फाइट करना चाहते हैं। खैर क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि ये जो हम Artillery Shells की बात कर रहे हैं, ये भारत से Ukraine कैसे पहुंच सकता है। देखो यहां पर आपको एक चीज समझना है कि भारत ने न्यूट्रल स्टैंड लिया है। भारत ने साफ साफ कहा है कि हम यहां पर किसी का साथ नहीं दे रहे हैं, हम किसी के अगेंस्ट नहीं हैं, जो भी चीज हो रहा है हम इसमें न्यूट्रल हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा भारत ने Russia से ऑयल खरीदा है, भले ही वेस्टर्न कंट्रीज ने कितना भी कुछ बोला हो। और इसी की वजह से अगर आप देखोगे तो ये वाला जो आर्टिलरी शेल्स है जो बताया जा रहा है, जिस हम वेरिएंट की बात कर रहे हैं, ये प्रोड्यूस किया गया था बाई म्यूनिशंस इंडिया लिमिटेड। ये basically Indian ministry of defence का सब्सिडरी है और यहां पर इसके द्वारा ये वाला जो Artillery Shells है वो तो बनाया ही जाता है, लेकिन इसके अलावा भी 105 mm हो गया, 125 mm हो गया, इस तरह के Artillery Shells बनाए जाते हैं। लेकिन अभी के लिए ज्यादातर यही बताया जा रहा है अगेन कि भारत ने हो सकता, मतलब कि भारत क्या है ना कि ये जो Artillery Shells है जो बनाया जाता है इसको और देशों को भी सप्लाई करता है। कौन से देश? जैसे कि पोलैंड हो गया, सॉरी यहां पर जो इंपॉर्टेंट जो कंट्री आपको पता होना चाहिए वो है आपका यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और अर्मेनिया। इन दोनों को तो हम सप्लाई करते ही हैं, ये हमें ये हमें पता है, ये आपका ऑफिशियल है। लेकिन यहां पर एक अननेम्ड यूरोपियन कंट्री है जिसको भारत ये सप्लाई करता है। अब कौन सा है वो, लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली ये पोलैंड या फिर स्लोवेनिया बताया जा रहा है। यहां पर ये पोलैंड आप देख रहे हो, या फिर यहां पर छोटा सा कंट्री है ये स्लोवेनिया, यहां पर आप देख पाओगे। तो इन दोनों देशों को हो सकता है कि शायद भारत सप्लाई करता हो। तो मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि जो भारत ने बेचा होगा, क्योंकि भारत डायरेक्टली तो Ukraine को कभी नहीं दे सकता इस सिचुएशन में, तो हो सकता है मोस्ट प्रॉब्ली प्रोबेबिलिटी यही है कि यहां पर जो ये जो पोलैंड है, स्लोवेनिया हो गया, उनके माध्यम से ये जो Artillery Shells है वो शायद Ukraine पहुंचा होगा। क्योंकि पोलैंड एक ऐसे जगह पर है, इसका जो अगर आप ज्योग्राफी देखोगे तो यहां पर जितने भी वेस्टर्न कंट्री सप्लाई करते हैं वो पहले अपने सामान को पोलैंड भेजते हैं या फिर रोमानिया भेजते हैं, वहां से Ukraine के अंदर इसको सप्लाई किया जाता है। या फिर यहां पर दूसरी एक और पॉसिबिलिटी बताई जा रही है, वो क्या है मैं आपको बताता हूं। अगेन ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको ध्यान से सुनिएगा। बेसिकली ये बोला जा रहा है कि हो सकता है भारत से यूएस ने पहले ये खरीदा होगा 155 mm का जो Artillery Shells है। अब ये ऐसा क्यों है? क्योंकि अक्टूबर 2023 में यूनाइटेड स्टेट्स का एक स्टेटमेंट आया था और वो स्टेटमेंट क्या था मैं आपको बताता हूं। यूनाइटेड स्टेट्स ने यह कहा था कि अमेरिका पूरे दुनिया के अंदर अलग-अलग देशों में उसके जो फ्रेंडली कंट्रीज हैं वहां पर इस तरह की जो एम्यूनिशंस हैं उसको बनाने की कोशिश कर रहा है। जैसे पोलैंड हो गया, इंडिया हो गया, कनाडा हो गया, वहां पर इसको मैन्युफैक्चर किया जा रहा है। और हो सकता है कि यहां पर शायद भारत में ये वाला जो Artillery Shells है उसका ऑर्डर पहले यूएस ने दिया होगा, यहां पर बना होगा और फिर यहां से हो सकता है कि ये जो है अलग तरीके से बैक चैनल से Ukraine में सप्लाई किया गया होगा। इनफैक्ट बताया ये भी जा रहा था कि भारत में यहां पर जो फर्म है, क्योंकि अमेरिका ने लगभग नौ ऐसे फर्म है, नाइन कंपनीज हैं जिनको इसका ऑर्डर दिया था, वो वो companies US, Canada, India, Poland में देखने को मिलती हैं। लेकिन भारत में जो कंपनी है वो ऑर्डर दिया गया था solar industries limited, India limited को। तो इसके माध्यम से भी हो सकता है। देखो ये सब पॉसिबिलिटीज हैं, यहां पर हंड्रेड परसेंट ये नहीं है कि यही होगा। खैर इन सारी चीजों को देखते हुए भारत की तरफ से क्या रिप्लाई आया है, बिल्कुल एक्चुअली क्या है, जो इंडिया के, इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर्स के स्पोक्स पर्सन है रणधीर जायसवाल, उनसे जब मीडिया ने सवाल पूछा इसके बारे में तो उन्होंने साफ-साफ इस चीज को डिनाई कर दिया कि भारत ने किसी भी प्रकार का जो एम्यूनिशंस है, हथियार का एक्सपोर्ट Ukraine को नहीं किया। उन्होंने कहा है कि यहां पर हम, हम, हम हमारा जो स्टैंड है वो हमेशा से न्यूट्रल रहा है, यहां पर हमने किसी भी तरह का जो कंट्रीब्यूशन है वो Ukraine को नहीं किया। तो इस पर आपका क्या सोचना है दोस्तों, क्या मानना है, मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यहां पर आपने देखा होगा भारत ने कई सारे ऑपरेशंस चलाए थे, तो इन ऑपरेशंस को आपको मैच करना है, बताना है कि कौन सा करेक्ट है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बोला, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, चाहे हम कल से हमारा जो एसआईपी का बैच है प्रीलिम्स क्रैक करने का वो ले सकते हैं, या फिर ये जो फाउंडेशन बैच है जिसमें पूरी तैयारी कराई जाती है, प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू पूरा स्टेज आपका कवर होगा। Just use this code ANKITLIVE checkout के दौरान ताकि आप इसको ले पाएं। होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।